सल्मान के शो बिग बॉस 13 में नहीं सुनाई देगी बिग बॉस आवाज 12 साल बाद बड़ा बदलाव नमस्कार बिग बॉस 13 के अगास की तरीक महत कुछ दिनों में सामने आने वली है चैनल पर इस शो के बैक टू बैक दिल्चस प्रोमो भी सामने आ गई हैं जिसमें ये पाएने में अपने सीजन से अलग होने वाला है ये तू सफ है इस बर बिग बॉस का सारा फोकस के वल से अलिबरिटी कर टैंसुरत सेRT segurता और बदला और बदलाव कोई होने वाला है तो वे अवाज का chu आप आपको बिग बॉस की अवाज शो में नहीं सुनाई देगी ये इस शो अब तक अपने 12 साल पूरे कर चुका है ऐसे में ये बदलाव फैंस के लिए नहीं सरप्राइज लेकर आता है ये देखना दिर्चस्प होगा पिछले तीन सीजन में बिग बॉस टी आरपी में फेल होता रहा है इस बार मेकर्स किसी भी तरह का रिस्क नया लेते हुए एक नयट विस्ट के साथ शो को लेकर आ रहा है थीन और कंसेप्ट के साथ कई बड़े बदलाव फैंस के लिए चुकाने वाले होंगे मिलिक जानकारी के अनुसार इस बार बिग बॉस के आवाज में भी बदलाव फिछले 12 सीजन में घर में आप जो बिग बॉस के आवाज सुन रहे थे वो अब बदल कर फिमेल आवास होने वली है इतना तो साफ है कि बिग बॉस की आवाज सल्मान खान के साथ इस शो की सबसे बड़ी यूएस पी है ऐसे में पुरी तरह से बिग बॉस के आवाज को बंद नहीं किया जाएगा बले कि इस बार फिमेल आवाज को भी शो में शामिल किया जाएगा बिग बॉस की तिहास में पहली बार ऐसा होगा जब घर के अंदर फिमेल बिग बॉस की आवाज सुनाई देगी मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक औरीजिनल बिग बॉस की आवाज अतुल कपूर की है उनके साथ एक बार एक महला भी शो क के लिए अपनी आवाज देगी कर्टेंस्टेंट को इस बार मेल और फिमेल आवाज के साथ घर में बात्चित करनी होगा हाले कि इस मामले पर अभी तक शो की टीम की तरफ से कोई अधिकारिक जानकारी नहीं आई है कहा यह भी जा रहा है कि सल्मान खान के साथ कोई फिमेल जरूर कीज़ और आगे ऐसी खबरे देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले क्योंकि हम हर रोज ऐसी खबरे आपके लिए लाते रहते हैं धन्यवाद